इस चैनल पर हम आपके लिए रहसे में और स्वास्ता समन्दी सभी बाते देकर आते हैं चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूले और बेल आइकन को ज़बर दबाए इससे हमारी आने वाली सभी वीडियो की नॉटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले बावासीर बहुती कष्टदायक बीमारी है यह इनसान की मल दवार पर होती है इसे पाइल्स के नाम से भी जाना जाता है इस समय से पुरुषों से ज़्यादा महिलाये ज़्यादा पीडित होती है बावासिर से फीडित लोगों को कई तरग की परिशानी और असन दिया दर्थ का सामना करना पड़ता है आज हम आपको बताएंगे कि बावासिर की बिमारी कीन वज़र से होती है तो आईए जानते हैं जाना बैटनी की वज़र से जो लोग दिन भर ऑफिस में बैट कर काम करते हैं या हर समय बैटे ही रहते हैं ऐसे लोगों को बावासिर की समस्य हो सकती है दिन भर बैठनी की वजह से मल द्वार में जखम हो जाती है जो धीरे धीरे बावासिर का रूप ले लेती है इसलिए सुबर साम एक्जरसाइज और दोर जरूर लगानी चाहिए और एक जगह पर चादा समय तक नहीं बैठना चाहिए नमबर दो, कब्स की वजह से समस्या का सामना करना पड़ता है जो आगे चल कर बावासिर का रूप ले लेती है यह समस्या उन लोगों को ज़्यादा होती है जो भोजन करने के तूरन बात पानी का सेवन करते हैं भोजन करने की 15 मिनिट बात पानी पीना चाहिए नमबर तीन, फाइबर दो की कमी चरिन में फाइबर दो की कमी होने की वजह से बावासिर की समस्या पैदा हो सकती है इसलिए पत्तेदा सबजी, मूली, गाजर, पैस, आदिका सेवन अधिक से अधिक करना चाहिए इससे शरीर में फाइबर की कभी कमी नहीं होगी और बावासिर की समस्या से भी छुटकाना मिल रहेगा उमिद करता हूँ दोस्तों यह जानकारी आपको पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करना ना भूले और शेयर जरूर करे किसे भी तरह की मदद अत्वा सुझाओ के लिए आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें